हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम बात करने वाले हैं सुजलॉन एनर्जी के बारे में। इसका रिजल्ट आया है, इस रिजल्ट को देखेंगे क्या इफेक्ट इसका रहेगा, साथ ही साथ क्या लेवल रहेंगे एंट्री के या एग्जिट के, हमें अभी क्या करना चाहिए, इसमें सेल करना चाहिए, बाइंग करनी चाहिए, सब देखेंगे। बस आप चार मिनट वीडियो में बने रहिएगा, चार मिनट की वीडियो होगी और उसी में देखिए सारा कुछ हम डिटेल में बताएंगे आपको। और ऐसी चीज़ भी बताएंगे देखिए जो अभी तक आपने शायद रिजल्ट देख भी लिया हो, लेकिन उसमें किसी ने भी आपको ये चीज़ नहीं बताई होगी जो इसके फेवर में बहुत अच्छी चीज़ हुई है कंपनी के, वो भी हम देखेंगे। तो चलिए नीचे चलते हैं देखिए रिजल्ट पर। और जब तक बताना चाहूँगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ आपको Share market की हर अपडेट पल पल पर मिलती रहती है। और देखिए अभी जो इसका रिजल्ट आया है, इसने रेवेन्यू करा है चौदह सौ उनचास करोड़ का और ईबेटा में इसके 14.9% का उछाल देखने को मिला है हमें। और नेट प्रॉफिट देखिए बहुत ही शानदार हुआ है, 107% बढ़ा है ईयर ऑन ईयर। अभी नीचे चल के और देख लेते हैं इसको डिटेल में। और देखिए हम चाहते हैं कि अभी एक लाइव सेशन रखा जाए जिसमें कि आपके सारे डाउट, आपकी सारी क्वेरी क्लियर की जाए। तो आप अगर चाहते हैं कि ऐसा किया जाए तो फिर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम बहुत ही जल्द लाइव आने वाले हैं। उसमें जो आपके सारे डाउट्स हैं उनको क्लियर किया जाएगा और जो भी आप शेयर के बारे में पूछना चाहेंगे तो उसके एंट्री लेवल, एग्जिट लेवल सब बताए जाएंगे। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा लाइव आएँ या नहीं। देखिए अभी देख लेते हैं इसकी ऑर्डर बुक भी, इन्होंने ऑर्डर बुक भी अपनी डिक्लेयर की है जो 31 दिसंबर तक इनको मिली हुई है। उसमें देखिए सेंट्रल से मिले हुए हैं इन्हें 409 मेगावाट, स्टेट से छप्पन मेगावाट और जो पी ओ सी वगैरह होते हैं या रिटेल कंपनियां होती हैं उनसे मिले हैं इन्हें 315 मेगावाट के, कुल मिलाकर सात सौ बयासी मेगावाट के इन्हें ऑर्डर मिले हैं 31 दिसंबर 2022 तक। तो एक स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक इनकी हमें अब देखने को मिल रही है। तो देखिए अभी आ चुके हैं हम सीधे रिजल्ट पर। और अगर हम इनका रेवेन्यू देखें तो चौदह सौ उनचास करोड़ का हुआ है, जो पिछले बार था 1430 का और पिछले साल सेम क्वार्टर में था पंद्रह सौ सत्तानवे करोड़ का। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो बढ़ा है, लेकिन ईयर ऑन ईयर इसमें हमें गिरावट देखने को मिली है। साथ ही साथ इबेटा मार्जिन देखें तो 14.7 का रहा है। और नीचे देखते हैं देखिए प्रॉफिट, तो प्रॉफिट काफ़ी अच्छे रहे हैं, 78 करोड़ के नेट प्रॉफिट जो हुआ है, जो कि पिछली बार था देखिए सेम क्वार्टर में पिछले साल 37 करोड़ का और पिछले क्वार्टर में था छप्पन करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर ये डबल हो गया है, बहुत अच्छा हमें जंप यहाँ देखने को मिला है। और अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर की तो यहाँ भी लगभग लगभग 50% की जंप हमें देखने को मिली है। कंपनी के एसेट्स हो गए हैं 5,905 करोड़ के, बढ़े हैं एसेट्स भी। और देखिए सबसे बड़ी बात जो है, जो किसी ने आपको नहीं बताई होगी, सारी चीज़ें बता दी होंगी, लेकिन ये देखिए कंपनी के पास जो नेट डेब्ट था सत्ताईस सौ का, सत्ताईस सौ तीन करोड़ का, अब घटकर रह गया है सिर्फ 2035 करोड़ का। तो डेप्ट बहुत तेज़ी से कंपनी रिड्यूस कर रही है। अब जो है कंपनी अच्छा तेज़ी दिखा सकती है, लेकिन देखिए इसमें जो एंट्री लेवल रहने वाले हैं वो रहेंगे, आप अभी अगर मान लीजिए आपने हज़ार शेयर लेने हैं तो अभी आप 200 शेयर लीजिए। इसके बाद थोड़ा अगर नीचे आए, अभी नौ रुपये कुछ पैसे पे है, अगर नौ रुपये पे आता है तो 200 शेयर और लीजिए, और बाकी के जो शेयर हैं वो आप साढ़े आठ रुपये पे लीजिएगा, लगभग 200 से 300। और आठ रुपये पे अगर मिलता है तो बाकी जितने भी शेयर बचे हुए हैं, कितने 400 शेयर बच जाएंगे, तो वो 400 शेयर फिर आप आठ सौ, आठ रुपये पर ले सकते हैं। तो ये तो रहेगी इसमें बाइंग की स्ट्रेटजी। और देखिए पहले बताता हूँ कि ये कोई सलाह नहीं है, ये मैं अपनी स्ट्रेटजी बता रहा हूँ। आप इन्वेस्ट कर, करना चाहते हैं तो अपने रिस्क पे कर सकते हैं, अपनी एनालिसिस ज़रूर करें। और अगर देखिए इसके टारगेट देखें तो पहला टारगेट तो है तेरह रुपये का, उसके बाद अगला जो टारगेट आएगा वो आएगा लगभग उन्नीस रुपये। और फ्यूचर में देखिए लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छे रिटर्न हमें मिल सकते हैं। और जो मेरी स्ट्रेटजी इसमें रहेगी इन्वेस्टमेंट की वो यही रहेगी कि बहुत थोड़ा सा अमाउंट बहुत लंबे समय के लिए लगाया जाए। दस हज़ार रुपये आज लगा दें और वो अगर दस साल के बाद दस लाख रुपये हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। मैं दस से बारह साल के लिए लगाने के लिए तैयार हूँ और इतने लंबे समय के लिए ही इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि देखिए छोटी कंपनी है, अभी इसके ऑपरेटर जो हैं इसको गिरा सकते हैं या भगा भी सकते हैं। तो अगर भागे तो एकदम से आंखें मीच कर, आंखें बंद कर कर इन्वेस्ट नहीं करना है, इस बात पर आपने ध्यान देना है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।